नमस्कार आप देख रहें न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ असोग चौहान देश और दुनिया की तमाम खुबरों पर आईए डालते हैं एक नजर आम आदमी पार्टी के पताधिकारी ने इंडिया गड़ बंधन के बैनर तले लोग सबास सदस सीट आजमगर से चुनाव लड़ रहे धर्में द्रयादों को जिताने के लिए कसी कमर और युवाँ में भरा जान मेडिया से बात करते विवा और पार्टी के पताधिकारियों ने क्या कहा आप भी सुनिये नियूज नाइन भारत के लिए रोचल लाल की खास रिपोर्ट कि नमस्तार इस समय मौझूद है आदमगर जिला के गोपालपूर बिदानसभा के परस्वामपूर बाजार में जहां इंडिया गटवंधन की तरफ से एक मिटिंग कर रहे है चौपाल चर रहे है इसने तमाम पार्टी के लोग है आईए हम जानते हैं कि इस पार्टी का इस मिटिंग का इस चोफाल का उद्देश क्या है सबसे पहले हम जानना चाहेंगे जो यहां नौजमान इस सेटर के इकठ्व हुए क्याना पड़ेगा आपका रंजन जी बताईए यहां आने का मत्तब क्या था किसलिए आए यहां आने का मत्तलब यह है जो समिदान को खतम करन कि आमाद्मी पारिटी द्वारा जो इंडिया गटबंदन की सवयोगी पारिटी है इंडिये मिटिंग रखे के इस इसले कि यह जो समिदान को खतम करने का तरीका अपनाया जा रहा है और जो जवर्दस्ती ताना साही सरकार चल रही है इसको कैसे हराया जाए आपको बचान करना चाहते हैं इस वजह से हमने मिटिंग रखे इसका अच्छा पर रखाया बचाएं इस संदेश है इस ताना सांदी को खार जए यह जो सदा मया का नहीं हुआ यह बोलता है मंगरशूत मंगरशूत नहीं बचा पाया क्या भारत की नाजियों का मंगरशूत बचाओगे बात चल रहे कि संभीधान को बचाने के लिए कि यह क्या कहेंगे आपको समझ में इस देश को अगर समय खतंग कर देंगे तो हमारे नारे नाकरे प्रूबी है उन्हें कोई अधिकार नहीं रहेगा कि अपनी जीवन जो है अपने बहुत अच्छे दाइगी से जीविट कर सके सब्सक्राइब कर देंगे आज यहां कि मुद्धित करूपे प्रांती अधिक्ष है आम आदमी पार्टी के राजीश जाएगे आज यहां जो पाल आपने लगाया आज यह सारे लौजवान यहां पर रिकठा हुए थे और हम लोगों ने एक अंद्रिंग चर्चा की लोगस अपना और भारत का वश्य बचाना है इसके लिए हम नौजवानों के साथ बैठ करते होगे और अब तक इस सरकार ने क्या किया है हमारा देश कैसे आजाद हुआ हमारा संविधान कैसे बना और उस संविधान के प्रतिकिन लोगों की बुरी नजर है कैसे वो लोग असना अ अखर के हमारे अधिकारों को समाब करने के साजिस कर रहा है कैसे इस देश की अर्थ व्यवस्ता चोपट होते जा रही है कैसे इस देश के उद्योग पत्यों के हितों में ही सारे कानून बनाए जा रहा है कैसे इस देश के नौजवानों को उनको रोजगार से बंचित दिय जा रहा है कैसे इस देश में महिलाओं की सुरक्षा के साथ खिलवार किया जा रहा है कैसे इस देश में उन मंत्रियों को सरक्षण दिया जा रहा है जो हमारी माताओं बहनों की असमत के साथ खिलवार कर रहे हैं उस पर हम चर्चा करने आए हैं और अपने आजादी अपने द और तैयार बैठा है इस सरकार को बदलने के रिए इंडिया गर्मंद्र कुछिता है। सरकार तो कह रहे हैं कि हम 400 पार जाएंगे क्योंकि हमने जुआओं को रोजगार दिया है। बीष्ट ग्रूप पनाने के अपक्या प्रयाज किया है भारत को और हातों में रुजगार दिया है। प्री में राशन दिये हैं जनता को जो सत्तर साल में नहीं वाओं अब हम किये हैं। प्रीष्ट पार का जहां तक मसला है उसके पीशे बहुत बड़ी लाजिक आप देख रहे हैं कि खुले आम भारती जनता पार्टी केद्र सरकार के मंत्री MP अधिकारों को आसानी से हनन किया जा सकता है। बड़े लोगों को आसानी से उत्तर प्रदेश सहित तमाम राजियों की जमीनों जमीने कवडी के दाम पर दी जा सकती है। जैसे अडानी के अप पंजाब में दुनिया बरकाप में देखा था। उनका वो बनवा दिया गया था। फार महाँ सुनता वो क्या क्या सब बनवा दिया गया। खेती हडपने की योजना बनाई गया। काले कानून लाए गये तो जब संविधान खतम हो जाएगा तो यह सब काम वोधी सरक्राइब कि पता दूँ आपसे। नारा थो इन्होंने 2 करोल रोजगार हर साल देने का किया था। नारा थो इन्होंने 15-15 लाग रुपया देने का सन 14 में किया था। आज 24 आ गया। तो इनके नारों का क्या है जनता जाग रूख है। इनके समझ में आ रहा है कि हम ये नारे वाजी थोते बाजी नारे वाजी करके फिर इस देश को बेवकूप बरा लेंगे। ऐसा होने वाला है। इसे कड़ी में हम आम आदमी पार्टी के गोपात पुर्विधान सवाथ से प्रत्यासी रहे चुकी। इंजिनियर सुनी चुमारे अदर जी से बात करेंगी कि इस चौपाल के माध्यम से आप जंता को कुछा जोना चाहते हैं। आप एक से है सर्व परोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जो कितना बाजूएकातिल में है। जो पंद्रा लाग उपर खाते में डालने का बयान देता था जिसके ग्रीह मंत्री कहते हैं वो तो जुमला था वो आज हर कार हमारे देश के हर व्यक्ति के ऊपर डेड़ डेड़ लाग रुपए का करजा चड़ा चुते हैं यह संधना है हमारे देश के सरी व्युवासातियों को जिद्रे भी सातिय आये थे यहां पर इस कारिकरम के बाद सारे जंता को कनवे करने की कोसिस करेंगे और बताएंगे किस तरीके से जो मोदी सरकार है जो महिलाओं की सुरच्छा की बात करता है मंगल सूत्र की बात करता है उसी की सभाव में महिलाओं का काला डुपट्टा घीच लिया जाता है यह कहां कि महिला सुरच्छा की बात करते हैं कहां कि महिला को आदर देने की बात करते हैं रोजगार के नाम का नुपट्टा की चलिया जाता है मिटिंग में इस तरह को यूटूब पे आप देख सकते हैं बकायदा रिकॉर्ट किया जा रहा है सोसल मीडिया में कोई बच नहीं सकता किसी का कुकर्म बच नहीं सकता तो और हमारा जो रोजगार मांगने जाता ही हुआ तो यह बूलते हैं पकोड़ी बेचु मडिपूर जल रहा है और तो अर्ध नगन करके पूरा नगन करेके उनका लभात पैर काट दिया जा रहा है और यह कहता है हमारा सीना 56 इंच का सीना आप मडिपूर में दिखा रहे है हमारा जो देश का नौजवार है वो जान चुका है जितने भी पढ़े लिखे हैं वो से जान चुके हैं अब इनकी खुछ भी चलने वाली नहीं है फिर तो द्वरा आप हमारे नौजवानों का यह कहना है सरफरोशी की तमधार अले देखना है जो कितना बाजु है अब बि मेरी तकदीर हो मेरे खाबों कि तुम कोई जागीर हो क्योंकि मैं जागता जिन्दा एकलास हूं नहले को काटे तहला में ओतास हूं सुझी कुमार क्यादो जी आम आदमी पार्टी से प्रतैसी रहे जिनोंने मुह तोड़ जवाब देने का काम किया है अपने नवजवानों के माध्यन से यहां से इंडिया घटवंदन को जिताने का प्रयास करेंगे अगली करेंगे खातनाम साथ अगली बताएं क्या करना चाहिए क्या पूछना चाहते हैं कि आगे जैसे कि इंडिया घटवंदन में तमाम लोग आए या ज्यावलत पर प्रमोद इकटव हो नहीं कि अभी आपने कई बार जोड़ देके आख चारसो पार चारसो पार चारसो नहीं सुनाई पर रहा है और यह दूसरा इनका था मंगल शूत्र वाला यह भी नहीं बंद कर दिया मैं आपको बता रहा हूं दो दिन के अंदर किसे चनक चुनाब पले रोना धोना शुर करेंगे लेकिन का कुछ चलने वाला नहीं है इंडिया घटवंदन जीत रहा है किसी तरही में होसना जाना चाहेंगे कहना मड़े गशार अप्सेकर जी बताएं आप क्या कहना चाहेंगे जलता कुछ का संब्रेश देना चाहेंगे जी किस तरह कर जीत दिलाएंगे प्लिए पासंब आप लहें जीत रहेंगे रास्ति आप लिए जीत दिलाएंगे लुक क्या कि आ प्ये स्रकार करें तो प्ली में रास्न बात लएं रासन से कांड तार नहीं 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 जांता साइगा प्राइवेटी स्कूल में इतनी मांगी फीश, इतनी मांगी काफी किताब किस पर है ध्यान सरकार का? आप लोगों से पूछी उन लोगों से इसके बात करिये आप लोगों क्या तंदे से सिच्छा और बात करिये उनसे तो ये थे तुमारे इंडिया गटबंदम के तमाम लीडर लोग डिविज नाइन हारत के लिए और उप्रामपूर से रोशनलाग की खाफिक हो आदमगड सहर में जहां हमारे सामने आम आदमी पार्टी के प्रवांचल अध्यक्ष मवजूद हैं सिराजिस ज्यादव जी आईए हम जानना चाहेंगे इनसे की इंडिया के सम्मान में आम आदमी पार्टी के कारकरता पलाधिकारी मैदान में इस अंदाज के साथ ये बहुत बहुत धन्यवाद स्वरुप्रथम आपका आपके दरस्वकों का भी धन्यवाद आज के इस दोर में जब देश में लोकसभा का चुनाव चल ला है कि जनता सरकार चुनने जा रही है और एक तरफ वह पार्टी है जो लगातार जूठ जूठ पए जूठ जूठ कर्म्हकिस और जितनी भी वाद इस पार्टी निकिया एक भी वादा चाहे वह नौकरी से रिलेलेटड हो चाहे वो महंगाई कम करने की बात हो कोई भी मुद्दा हो मौजुदा सरकार किसी पर खरी नहीं हो पूरे पचास साल बाद अब तक जो कांग्रेश ने लोगों को फ्री मिराशन नहीं दिया हमने जल्दा को आम आदमी को फ्री मिराशन दिया है हम उस बेश पे चाहस स्टीट पानी का तावा कर रही है आपका क्या चाहिए रहे हैं सत्तर सालों में कोई सारजनिक संपत्ती जो गॉर्णमेंट ने बनाई थी पी एस्यूज को और जो हमारी नौरतन कंपनिया थी उनको भी किसी नहीं बेचा था पहरी बार भी की हैं सत्तर सालों में बेरोजगारी का ये आलम नहीं था जो आज है सत्तर सालों में महंगाई कितने गुना बढ़ गई आप सब इससे वाकित हैं तो बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो पिछले सत्तर सालों में नहीं हुआ आज ग्रेजवेट्स की संख्या दुनिया में सबसे जादा बेरोजगार ग्रेजवेट्स की संख्या हमारे इंडियन है किसको आप इसका स्रे देंगे मौजुदा सरकार भार्टी जन्ता पार्टी की सरकार जो विदेशों में डंखा भजाने की बात तो करती है लेकिन अपने देश में जब रोजगार देने की बात होती है तो एलेक्टोरल बांड से अपने लोगों को रुजगार दिलाने का काम करती है बारती जनता पार्टी के लोगों को रुजगार दिलाने का काम करती है जब लोगों को आवाज दिने की बात होती है कि इने घर चाहिए तो पूरे देश में भारती जनता पार्टी का शांदार क तक गीद गली गली वजी की जो रान को लाएंगे तो ऐसे वेश में इस हालत में आप किस तरह से अपने मद्दाताओं को लुभा पाएंगे अपनी तरह आज हमारे देश का जो संविधान है उसका जो प्रियंबल है कहीं न कहीं उसके साथ ही यह सरकार दुखाधड़ी कर रह पूछ सकें अपने हितों की अगर कहीं अंदेखी सरकार हमारे हितों की कर रही है तो हम उसकी तरह उंगली उठा करके यह कह सकें कि तुम गलत कर रहे हो वो ही राइट यह सरकार छिनना चाहती है पांच किलो रासन की आड़ में थोड़ी बहुत सुविधाएं दे करके जिनका कोई मतलब नहीं है जिससे पूरी दुनिया में एक बद्रामी हमारी हो रही है कि भारत में 80 करोंग लोग खाने बिना मर रहे हैं सरकार उन्हें खानक ला रहे है उनको सक्षम किया जाए उनको इस योग के बनाया जाए कि वो दूसरों को अनाज दें दूसरों को का पेट पालने के काबिल हो इस सरकार की ये पॉलिसी है कि जब हम देंगे तभी तुम खापाओगे जब हम नहीं देंगे तो तुम नहीं खापाओगे इसलिए हमें लाओ कि हम तुमारा आना चला रहे ह तो ये तो कोई देशित का मसला नहीं हुआ ये तो देश के लोगों के साथ धोगा हो रहा है उनको रोजगार चाहिए उनको वो सुविधाय चाहिए जिससे वो पर्लिक करके आगे गड़े और देश के काम आ सके है देश में उनके बच्चे जो है उनका दिन सुरू नहीं होगा और वो भी परियाप्त होना चाहिए पांच किलो आप मैं क्याना हुआ यहां खबरों का सिल्सिला कभी नहीं ठमता सिर्फ और सिर्फ बने रहे नियूज नाइन भारत पर अब चाहूंगा इजाजर नमस्कार